नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय इतिहास के स्वर्णिम युग कहे जाने वाले गुप्ता वंश के संस्थापक महाराजा अधिराज चंद्रगुप्त प्रथम की जीवनी और इनके शासन के बारे में। तो दोस्तों, भारत के इतिहास में लगभग तीसरी से छठी शताब्दी के बीच में गुप्ता वंश के शासकों ने रूल किया है और इन्होंने भारत के लगभग 60 से 70 प्रतिशत भूभाग पे रूल किया है। तो इनका एक बड़ा साम्राज्य भी था और इनके कार्यकाल के समय को भारतीय इतिहास का स्वर्णिम युग कहा जाता है, the golden age of Indian history कहा जाता है। और ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि इनके कार्यकाल में ही भारत के इतिहास में कला, साहित्य, संस्कृति और विज्ञान के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा तरक्की हुई। इन्हीं का वो समय था जब भारत में आर्यभट्ट, वराहमिहिर जैसे महान गणितज्ञ और ज्योतिषविद हुए। इन्हीं का वो समय था जब भारत में धन्वंतरी जैसे महान चिकित्सक हुए। इन्हीं का वो समय था जब यहाँ पे भारत में कालिदास और हरिसेन जैसे महाकवि हुए हैं। तो ये वो समय था जिसमें भारतीय इतिहास का एक बहुत ही बड़े स्केल पे इंडियन कल्चर को आप देख सकते हैं और एक गोल्डन पीरियड मान सकते हैं। इसी का समय था जब भारत में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। इनका जो राज्य था उसकी शुरुआत इस जगह से हुई। ये जो मगध और प्रयागराज के बीच का जो क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच का जो क्षेत्र है, यहीं से इनकी शुरुआत हुई थी। जैसे कि मौर्य वंश की शुरुआत हुई थी, वहीं से इनकी शुरुआत हुई थी। उसके बाद ये भारत के बड़े भूभाग पे इन्होंने रूल करना शुरू कर दिया था। इनके बड़े बड़े राजा हुए हैं, चंद्रगुप्त प्रथम हुए हैं, उसके बाद समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त, इतने बड़े बड़े सम्राट इनके हुए हैं। इनके बारे में हम आने वाले समय में पढ़ेंगे, लेकिन ये एक रफ लगभग मैप है Gupta empire का और इतने बड़े भूभाग पे इन्होंने रूल किया है लगभग तीसरी से लेके छठी शताब्दी के बीच में। तो ये लगभग 400 के आसपास का मैप है जब ये अपने एक्सटेंड पे था, एम्पायर अपने पीक पे था। तो इनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं चंद्रगुप्त प्रथम की, और इन्हीं की बायोग्राफी हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। इसके बाद आने वाले वीडियोज़ में हम समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता है, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो चंद्रगुप्त प्रथम जो हैं ये Gupta dynasty के तीसरे रूलर थे। तीसरे रूलर होने के बावजूद भी इनको true founder of Gupta dynasty कहा जाता है। सच्चे मायने में इन्होंने ही गुप्ता वंश की नींव रखी थी। वैसे इनके जो ग्रैंडफादर थे Sri Gupta, वो पहले रूलर थे और उनके बाद इनके जो पिता हैं Ghatotkacha, वो दूसरे रूलर थे। लेकिन वो इतने प्रीमियर लीडर नहीं थे और इतने ताकतवर राजा नहीं थे, इंडिपेंडेंट राजा नहीं थे जिनके ऊपर किसी का वश नहीं चलता था। वो सिर्फ फ्यूडल लॉर्ड थे और अपने आप को राजा कहते थे किसी क्षेत्र के, लेकिन वो कुषाण वंश के राजाओं के अधीन काम करते थे, इसीलिए उनको गुप्ता वंश का फाउंडर नहीं माना जाता। और सही मायने में फाउंडर किसको माना जाता है? चंद्रगुप्त प्रथम को। तो ये बात है। चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा अधिराज की उपाधि ली थी। महाराजा अधिराज का मतलब होता है राजाओं का राजा, king of the great kings, जो सभी राजाओं के ऊपर है, उन्होंने ये टाइटल लिया था। लेकिन इनसे पहले के जो दो राजा थे Sri Gupta और Ghatotkacha, इन्होंने महाराज की टाइटल ही लिया था, राजा का टाइटल ही लिया था। मतलब वो इतने पावरफुल नहीं थे जितना कि चंद्रगुप्त प्रथम थे।
बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर दूं कि इनके पिता का नाम Ghatotkacha था, इनकी वाइफ कुमार देवी जो हैं, इनके आने से इनकी लाइफ में काफ़ी कुछ परिवर्तन हुआ, इनकी कहानी को हम देखेंगे। उसके बाद इनके बेटे जो थे समुद्रगुप्त बहुत ही फेमस थे, प्रभावती इनकी बेटी का नाम था, और भी इनके और बेटे थे, उनके बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती और उनके बारे में इतनी बातचीत भी नहीं होती। इनका जो कोरोनेशन हुआ वो लगभग 319-20 में हुआ। कोरोनेशन मतलब राज्य अभिषेक। और 335 से 350 कहीं लिखा होता है 335 में इनकी डेथ हो गई थी, कहीं लिखा होता है 350 में इनकी डेथ हुई थी। ये जो समय है 320 से लेकर 350 के बीच का जो समय है, इस समय इन्होंने गुप्ता वंश को चलाया है। और गुप्ता रेन कब तक मानी जाती है, गुप्त वंश कहाँ तक माना जाता है? देखिए अगर हम Sri Gupta से काउंट करें, Sri Gupta का जो समय है वो माना जाता है, कहीं लिखा होता है 240 बीसी में ही उन्होंने अपने आप को महाराज घोषित कर दिया था और वो काम कर रहे थे। कहीं लिखा होता है 275 बीसी के आसपास उन्होंने रूल करना शुरू किया था, उससे पहले वो फ्यूडल लॉर्ड ही थे कुषाण वंश के रूलरों के अधिक। तो ये सब चीज़ें चल रही थी। तो लगभग 319 से 350 सी वाला जो समय है, फोर्थ सेंचुरी वाला, इसको ज़्यादा अप्रोप्रिएट माना जाता है क्योंकि इस समय चंद्रगुप्त प्रथम का जो शासन है वो शुरू हो चुका था। अब बात करते हैं कि भाई Gupta dynasty जो है वो पावर में आई कैसे, क्या हुआ था। मौर्य डायनेस्टी के बारे में हम पढ़ रहे थे रिसेंटली, हमने चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक सम्राट की बायोग्राफी कवर करी है। उससे पहले मैंने जब एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ाई थी तब मैंने आपको पूरा मौर्य वंश और पूरे भारत का इतिहास पढ़ाया था। अब मैं बात कर रहा हूँ कि जो Gupta dynasty है वो पावर में क्यों आई। देखिए मौर्य वंश का जो अंत है वो डिक्लाइन है, वो शुरू हो गया था अशोक सम्राट की डेथ के बाद से ही। उनके 50 साल बाद धीरे धीरे करके गुप्त ये जो मौर्य वंश था ये समाप्त हो गया। उसके बाद दो मेजर पॉलिटिकल पावर सत्ता में आई। देखिए यहाँ पे कौन कौन सत्ता में आता है, एक कुषाण वंश आता है जो उत्तर भारत में एक प्रोमिनेंट रूलर के तौर पे निकल के आते हैं, और दूसरी तरफ दक्षिण भारत में सातवाहन डायनेस्टी आती है। वैसे तो देखिए यहाँ पे जब ख़त्म हुआ था पूरी तरीके से मौर्य डायनेस्टी का रूल ख़त्म हुआ था तो शुंग डायनेस्टी आई थी, उसके बाद कण्व डायनेस्टी भी आई थी। ये डायनेस्टी आती थी लेकिन वो इतने लंबे समय तक नहीं चल पाई। कुषाण डायनेस्टी एक पावरफुल डायनेस्टी थी यहाँ पे, और सातवाहन डायनेस्टी भी एक पावरफुल डायनेस्टी थी। वैसे यहाँ पे वेस्टर्न क्षत्रप शक डायनेस्टी भी आ चुकी थी, बहुत सारे छोटे छोटे एम्पायर तो यहाँ पे खड़े हो चुके थे, लेकिन ये दो प्रोमिनेंट एम्पायर थे, उत्तर का कुषाण डायनेस्टी और दक्षिण का जो है सातवाहन डायनेस्टी। इनके बारे में हमने एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ा है। इन कुषाण डायनेस्टी के रूलर्स के अधीन ही कुछ फ्यूडल लॉर्ड काम करते थे। उन फ्यूडल लॉर्ड्स में ही ये Sri Gupta आया करते थे जो कि चंद्रगुप्त प्रथम के दादा थे। तो ये लोग काम करते थे और उस समय भारत में क्या होता था, पॉलिटिकल यूनिटी और इकोनॉमिक ग्रोथ दोनों तरफ चल रही थी। उत्तर भारत में कुषाण डायनेस्टी के अंडर चल रहा था और दक्षिण भारत में सातवाहन डायनेस्टी के अंडर चल रहा था। उसके बाद मुरुदास नाम के एक व्यक्ति को यहाँ पे किंगमैनशिप दे दी, एक तरीके से राजा बना दिया। वो कुषाण डायनेस्टी के अंदर काम करता था। कौन से क्षेत्र में? इस प्रयागराज और मथुरा के जो आसपास का जो क्षेत्र है यहाँ पे ये लोग रूल कर रहे थे। उसके बाद ये व्यक्ति जो है मुरुंदास, ये 20-25 साल तक इसने रूल किया और लगभग 275 बीसी के अराउंड जो है इसके बाद जो सत्ता है वो Sri Gupta के पास आती है। Sri Gupta आने के बाद तुरंत ही ये माना जा सकता है कि Sri Gupta के समय से ही Gupta dynasty की शुरुआत हो चुकी थी, लेकिन उसके पास क्या नहीं था, इंडिपेंडेंट पावर नहीं थी, बड़ी मिलिट्री नहीं थी, वो कुषाण डायनेस्टी के दायरे से बाहर नहीं जा सकता था, उसके अधीन उसको काम करना पड़ता था। तो ऐसा ही Sri Gupta के समय चला है, ऐसा ही उसके बाद Ghatotkacha के समय पे चला है। लेकिन उसके बाद आने वाले समय में जब चंद्रगुप्त प्रथम जब राजा बनते हैं तो वो इंडिपेंडेंट राजा बनते हैं और धीरे-धीरे करके वो अपने कंट्रोल को बढ़ाते हैं, अपने साम्राज्य का विस्तार करते हैं। उसके बाद ये जब Gupta dynasty अपने पीक पे पहुंचती है तो इन्होंने कुषाण डायनेस्टी का जो इतना क्षेत्र था उसको भी अपने कंट्रोल में ले लिया और कुछ हिस्सा सातवाहन डायनेस्टी का भी अपने कंट्रोल में ले लिया। तो उत्तर और दक्षिण भारत के दोनों क्षेत्रों में ये डायनेस्टी जो है फैल गई। तो यहाँ पे पहले क्या था, इस क्षेत्र में कुषाण डायनेस्टी थी, यहाँ पे क्षत्रप थे, यहाँ पे सातवाहन डायनेस्टी थी। सातवाहन डायनेस्टी का ज़्यादा बड़ा क्षेत्र तो नहीं, लेकिन कुछ क्षेत्र इन्होंने अपने कंट्रोल में लिया था। और किस राजा ने कौन सा क्षेत्र अपने कंट्रोल में लिया उसको देखिए। ये वो क्षेत्र है जो डार्क ग्रीन कलर में आपको दिख रहा है, यहाँ से साम्राज्य का शुरुआत हुआ था, शुरुआत यहीं से हुई थी इस एम्पायर की। उसके बाद समुद्रगुप्त जो कि चंद्रगुप्त प्रथम के बेटे थे, उन्होंने बहुत बड़े साम्राज्य का विस्तार किया था। उसने देखिए ये जो कलर में मैप दिख रहा है इसको अपने क्षेत्र में ले लिया, इसको अपने ट्रिब्यूटरी स्टेट्स बना लिए। सब राजाओं ने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार कर ली। समुद्रगुप्त एक बहुत ही बहादुर योद्धा थे और बहुत ही खतरनाक वो एम्परर थे। उन्होंने सौ से ज़्यादा लड़ाइयाँ जीती हैं अपने जीवन काल में। उनको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। उनके बारे में मैं जल्दी ही बायोग्राफी भी लेके आऊँगा। तो इन गुप्ता पीरियड में इनका जो सेंटर ऑफ पावर था वो प्रयागराज से शुरू होता था, उत्तर प्रदेश से, बिहार और उत्तर प्रदेश के आसपास का जो बॉर्डर का जो क्षेत्र था यहाँ से इन्होंने शुरुआत करी। उसके बाद ये जो टाइम है इसको मैंने जैसा पहले भी आपको बता जा चुका हूँ कि golden age of Indian history कहा जाता है, क्योंकि इनका जो अचीवमेंट था आर्ट की फील्ड में, लिटरेचर की फील्ड में, साइंस की फील्ड में, टेक्नोलॉजी की फील्ड में, वो बड़ा कमाल का था। पॉलिटिकल यूनिफिकेशन हुआ इनके कार्यकाल में वापस, जैसा कि पहले आप जानते हैं कि मौर्य वंश के समय पे भारत का सबसे बड़ा साम्राज्य हुआ करता था अशोक सम्राट के समय पे, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे गुप्ता वंश के शासक जब वापस आए तो ये साम्राज्य जो है भारत जो है फिर से यूनिफाइड होने लगा। उसके बाद मैं इस पे अलग से वीडियो जरूर बनाऊंगा कि भारत का जो इसको स्वर्णिम युग क्यों कहा जाता है। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे इनके समय पे चीज़ें हुई हैं, क्या टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हुए, लिटरेचर में क्या-क्या काम हुआ, विज्ञान में क्या-क्या काम हुआ, सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। तो ये वो समय था 320 से 350 के आसपास का क्षेत्र। ये जो डार्क कलर में जो क्षेत्र दिख रहा है ये तो कंप्लीटली इनके कंट्रोल में था, और बाकी यहाँ तक का जो क्षेत्र अगर आप देखेंगे दक्षिण भारत का भी, ये भी इनके फ्यूडलरी थे, इनके ट्रिब्यूटरी स्टेट्स थे जो इनके कंट्रोल में थे। इनसे, इनसे कोई लड़ाई नहीं करते थे, इनके सामने कोई भी पंगा नहीं लेते थे वो लोग। तो ये चीज़ इनके समय पे होती थी।
और आप मैप को देख लीजिए, ये जो ब्लू कलर का मैप दिख रहा है ये चंद्रगुप्त प्रथम के समय का मैप है। ये जो येलो कलर में मैप दिख रहा है, ब्लू और येलो को मिला देंगे तो आप समुद्रगुप्त के समय का मैप देखेंगे। उसके बाद ये वाला जो क्षेत्र है ग्रीन कलर का, ये ऐड किया था चंद्रगुप्त सेकंड ने, मतलब समुद्रगुप्त के बेटे ने, जिनको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहा जाता है। तो गुप्ता वंश के जो रूलर हैं, प्रोमिनेंट रूलर हैं, उनके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। वैसे तो काफ़ी सारे रूलर हुए हैं, आगे भी हुए हैं। लास्ट के जो रूलर हैं विष्णुगुप्त हुए हैं, 550 के आसपास उनकी डेथ हुई, तब इस साम्राज्य का अंत हुआ। तो पहले शासक कौन थे? Sri Gupta. दूसरे कौन थे? Ghatotkacha. इनका 240 से 280 के बीच में समय माना जाता है, कहीं 275 से माना जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। फिर Ghatotkacha आए, फिर Ghatotkacha के बेटे चंद्रगुप्त प्रथम आए और यहाँ से सही मायने में गुप्ता कैलेंडर शुरू होता है। गुप्त कैलेंडर यानी कि जहाँ से गुप्ता वंश का सच्चे मायने में रूल स्टेब्लिश हो गया था। तो ये चंद्रगुप्त प्रथम थे। इनके बाद इनके बेटे आते हैं समुद्रगुप्त, भारत के नेपोलियन, सबसे greatest ruler of Gupta dynasty. उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य जिनको कहा जाता था, जिनके दरबार में नवरत्न हुआ करते थे, जैसा मैंने बताया था, धन्वंतरी, कालिदास, वराहमिहिर, वे, विक्रम वेताल भट्ट। वेताल भट्ट और विक्रम वेताल की आपने कहानियां सुनी होंगी। वेताल भट्ट नाम का एक सीरीज भी आया करती थी पहले, टीवी सीरियल आया करता था विक्रम वेताल, उसमें जो राजा हुआ करते थे वो यही चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ करते थे। उसके बाद कुमार गुप्त, जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की नींव रखी थी। स्कंद गुप्त, जिसके समय पे भारत में विदेशी जो आक्रमणकारी प्रजातियां हैं उन्होंने अटैक किया था। इवन समुद्रगुप्त के समय से ही वो करती आ रही थी, लेकिन स्कंदगुप्त के समय पे ज़्यादा अटैक होने शुरू हो गए थे। इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे जब इनके बारे में पढ़ना का समय आएगा। तो ये चीज़ें हुई। अब बात आती है चंद्रगुप्त की जो मैरिज होती है, चंद्रगुप्त फर्स्ट की जो मैरिज हुई, इनकी एक राजकुमारी थी लिच्छवी राज्य की। लिच्छवी राज्य मतलब आज के समय का जो ये वाला जो क्षेत्र है नेपाल और गुजरात जो बिहार है, इसके साथ जो बॉर्डर शेयर करता है, यहाँ पे लिच्छवी नाम का एक राज्य हुआ करता था और ये प्राचीन काल से बड़ा साम्राज्य हुआ करता था। जब से आपको गौतम बुद्धा के टाइम भी मैंने पढ़ाया था कि लिच्छवी किंगडम जो था उनके साथ इनके रिलेशंस थे। तो लिच्छवी गौतम बुद्धा के समय से फर्स्ट सेंचुरी बीसी से ये चल रहा था। उसके बाद ये जो लिच्छवी किंगडम है ये बाद में नेपाल के साथ बॉर्डर करता, शेयर करता हुआ नजर आएगा। तो इसकी जो राजकुमारी थी कुमार देवी, उनके साथ चंद्रगुप्त प्रथम की शादी हो गई। और उसके बाद माना जाता है कि इनकी शादी, ये जो शादी हुई थी इसी का इंपैक्ट था कि गुप्ता वंश जो है वो इतना एक्सटेंड कर पाया, इतना बड़ा साम्राज्य बन पाया। एग्जैक्ट कारण नहीं पता चलते कि चंद्रगुप्त ने अपने छोटे से साम्राज्य को इतना ज़्यादा विस्तारित कैसे किया, लेकिन ऐसा माना जाता है कि लिच्छवी जो प्रिंसेस थी इनसे शादी हुई, उसकी वजह से इनकी जो पॉलिटिकल पावर है वो बढ़ गई, क्योंकि लिच्छवी जो उस समय किंगडम था वो पावरफुल किंगडम था, उनके साथ उनके मैट्रिमोनियल अलायंस बन गई, शादी हो गई। उसके बाद लिच्छवी प्रिंसेस की वजह से उनके पिता ने इनको एक साम्राज्य का छोटा हिस्सा दे दिया। और उसके बाद क्या होता है कि इन दोनों ने, लिच्छवी और चंद्रगुप्त प्रथम ने मिलके, दोनों ने मिलके एक वो बना लिया, अलायंस बना ली ताकि ये दूसरे साम्राज्यों के साथ लड़ाई लड़ सकें। इस शादी के बाद ही इन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि भी ली थी। और जो इनके सिक्के मिलते हैं, गोल्ड कॉइन्स मिलते हैं गुप्त काल के, उसमें लिच्छवी जो रानी थी कुमार देवी और जो राजा हैं चंद्रगुप्त प्रथम, इन दोनों की साथ में प्रतिमा आपको देखने को नजर आती है। तो इसका मतलब रानी का महत्व बहुत ज़्यादा था। बहुत कम राजाओं ने अपनी रानियों की जो तस्वीर है वो किसी सिक्के के ऊपर लगवा रखी है, इन्होंने प्रोमिनेंट तरीके से लिखवा रखा है, अपने सिक्कों के ऊपर उनका नाम भी लिखवा रखा है। इवन आगे चल के इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन, जो इलाहाबाद का जो अभिलेख है जो समुद्रगुप्त ने लिखवाया, उसमें भी अपनी जो मदर हैं ये जो कुमार देवी, इनके बारे में इन्होंने काफ़ी सारी बातचीत कर रखी है। इसका मतलब इनका काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन था। और इतिहासकारों का मानना है कि दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो चंद्रगुप्त को मतलब एक तरह से दहेज में ये जो लिच्छवी टेरिटरी है ये मिल गई होगी, लिच्छवी किंगडम की टेरिटरी मिल गई, जिसकी वजह से उसको एक साम्राज्य की नींव रखने में मदद मिली और उसके बाद उस साम्राज्य की उन्होंने आर्मी भी मिल गई, आर्मी मिलने के बाद साम्राज्य का एक्सटेंड कर लिया उन्होंने। उसके बाद दूसरा ये माना जाता है कि इन्होंने एक यूनियन बना ली थी गुप्ता और लिच्छवी स्टेट्स ने मिलके, और इस यूनियन ने मिलके आगे चल के का अपने साम्राज्य का विस्तार किया। तो ये चीज़ें हुई। उसके बाद धीरे धीरे करके आगे आने वाले समय में जब समुद्रगुप्त राजा बनते हैं तो समुद्रगुप्त तो एक बहुत ही पावरफुल वॉरियर होते हैं, वो अपने साम्राज्य का विस्तार अपनी खूब बड़ी सीमाओं तक करते हैं। कहाँ तक एक्सटेंड करते हैं? जब चंद्रगुप्त की बात आती है, चंद्रगुप्त प्रथम की बात आती है, तो इनके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है वो पुराणों से मिलती है या फिर इलाहाबाद पिलर से मिलती है। जो इलाहाबाद पिलर अभिलेख है इलाहाबाद का, जो कि समुद्रगुप्त ने लिखवाया था, इस पे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। ये लिखा हुआ है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ये पिलर है इलाहाबाद का, यहाँ पे इस के ऊपर इन्होंने सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अपने शासन के बारे में भी समुद्रगुप्त ने लिखी हुई हैं, अपने पिता के बारे में भी लिखी हुई हैं, अपनी माँ के बारे में भी लिखी हुई हैं, सारी चीज़ें इसके ऊपर इन्होंने लिखी हुई हैं। उसके बाद समुद्रगुप्त जब राजा बनते हैं तो उन्होंने लगभग पूरे भारत के 70% हिस्से के ऊपर रूल किया। और इन्होंने जो कौटिल्य की डॉक्ट्रिन थी, जो उनकी पॉलिटिकल पॉलिसी थी कि राजा को किस तरह से शासन करना चाहिए, और उन्होंने समुद्रगुप्त को ने भी वही चीज़ें फॉलो करी जो कि चंद्रगुप्त मौर्य ने फॉलो करी थी। आप एक चीज़ याद रखिएगा कि भारत के इतिहास में तीन चंद्रगुप्त राजा जो है वो बहुत मशहूर हुए हैं। पहले चंद्रगुप्त मौर्य थे, उसके बाद चंद्रगुप्त प्रथम जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, और दूसरे जो है चंद्रगुप्त द्वितीय जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से जाने जाते हैं, वो भी गुप्ता वंश के शासक थे। तो तीन चंद्रगुप्त हुए हैं। तो समुद्रगुप्त इतने ज़्यादा ताकतवर और इतने भयंकर योद्धा थे और इतनी ताकतवर उनकी आर्मी थी कि भारत के लगभग 70% राजाओं ने अपने उनके सामने घुटने टेक दिए, हार मान ली कि आप जैसा कहोगे हम वैसा मान लेंगे। इसीलिए इनको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और नेपोलियन बोनापार्ट जो कि फ्रांस के एक बहुत ही बड़े मिलिट्री कमांडर थे, उनको मॉडर्न टाइम का सबसे मॉडर्न एरा का, मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे बेहतरीन कमांडर माना जाता है। तो उन्हीं का जो टाइटल है वो इन समुद्रगुप्त को भी दिया जाता है। इनकी बायोग्राफी मैं जल्दी लेके आऊँगा, तो इसके लिए आप अप टू डेट रहना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो ये मैं मैप आपको बता चुका हूँ कि ये वाले जो हिस्से थे इनको अपनी ट्रिब्यूटरी बना लिया था समुद्रगुप्त ने। इन सभी राजाओं ने, यहाँ पे रहने वाले राजाओं ने अपने आप को समुद्रगुप्त के सामने झुका दिया था कि वो उनके सामने कोई लड़ाई नहीं लड़ेंगे और इनकी अधीनता स्वीकार कर लेंगे। ये वाला क्षेत्र चंद्र समुद्रगुप्त ने खुद जीत लिया था। ये वाला ग्रीन कलर का जो मैप है ये चंद्रगुप्त सेकंड ने जीत लिया था। ये वाला जो हिस्सा है इसको कुमारगुप्त ने जीत लिया था, अनेक्स करा था चंद्रगुप्त और कुमारगुप्त ने। तो इन सभी राजाओं ने मिलकर गुप्ता वंश के साम्राज्य को बहुत ही अधिक स्पीड से आगे बढ़ाया है। उसके बाद इलाहाबाद पिलर पे ये चीज़ें भी आपको मिलती हैं कि सक्सेशन कैसे हुआ, चंद्रगुप्त का के बाद जो अगले राजा समुद्रगुप्त बनते हैं वो कैसे बनते हैं। ऐसा माना जाता है कि समुद्रगुप्त जो है वो सबसे बड़े भाई नहीं थे, उनके जो बड़े भाई थे वो इतने योग्य नहीं थे, इसीलिए चंद्रगुप्त प्रथम ने हमेशा समुद्रगुप्त के बड़े भाइयों को अपने साम्राज्य से, गवर्नेंस से दूर रखा ताकि समुद्रगुप्त को आने वाले समय में वो राज्य सौंप सकें, क्योंकि समुद्रगुप्त बचपन से ही बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, बहुत ज़्यादा विजनरी और बहुत ही बहादुर योद्धा थे और बहुत ही गजब की उनमें स्किल थी कि वो राजा बनने के योग्य थे, सबसे बेहतर थे वो। इसीलिए उन्होंने आने वाले समय में समुद्रगुप्त को अपना युवराज घोषित किया और उसके बाद उनको अपॉइंट किया। अपॉइंट किस चीज़ के लिए? उन्होंने कहा कि समुद्रगुप्त को हमें क्या करना है, प्रोटेक्ट द अर्थ, धरती को प्रोटेक्ट करना है। इतना बड़ा सम्राट बनाना चाहते थे वो अपने बेटे समुद्रगुप्त को, और उन्होंने काम भी किया। उन्होंने भारत के इतिहास का इतना बड़ा साम्राज्य खड़ा करके दिखा दिया जो कि मौर्य वंश के डिक्लाइन के बाद किसी ने नहीं खड़ा किया था। तो इतना बड़ा साम्राज्य इन्होंने खड़ा कर दिया। एंशिएंट हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, उसके बाद मुगलों ने एक बड़ा साम्राज्य खड़ा किया था, वो एक अलग बात है। तो ये चीज़ हुई। उसके बाद ओल्ड एज में समुद्र चंद्रगुप्त ने अपना थ्रोन जो है वो त्याग दिया था, लगभग 335 में त्याग दिया, कुछ कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं 350 के आसपास त्याग दिया, और उसके बाद उनकी डेथ हो गई। और उसके बाद अपने बेटे समुद्रगुप्त को अपना राज्य सौंप दिया और अपना जगह राजा बना दिया। तो इसके बाद समुद्रगुप्त का जो साम्राज्य है वो आपको दिख रहा है। ये जो डार्क कलर में मैप आपको दिख रहा है, यहाँ तक फैला हुआ था इनका साम्राज्य। देखिए इतने बड़े साम्राज्य पे इन्होंने रूल किया और इसके बारे में ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन आपको इलाहाबाद का जो इंस्क्रिप्शन है उसके अंदर मिलती है। तो होपफुली आपको चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। उसके बाद हम गुप्ता वंश के बाकी शासकों के बारे में भी बात करेंगे, इन्होंने क्या-क्या काम किया इसके बारे में भी बात करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही Success Plus Academy के बाकी प्लेटफॉर्म्स के साथ भी जुड़िएगा ताकि आपको इन वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। इनसे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो अब मैं आपको और पीडीएफ जो है वो आपको मैं Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा और Success Plus Academy के Instagram हैंडल पे आप मुझे पर्सनली भी बात कर सकते हैं। किसी भी तरीके का डाउट पूछना हो या फिर कुछ भी सजेशन देना हो तो आप वहाँ पर कह सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.